वेलकम फेंट्स कैसे हैं आप सब भी आयो पाप बहुत अच्छे होंगे दोस्तों नॉर्मल एंप्लिफायर जो हमारे कुछ सब्सक्राइबर उसे कर लेते हैं कोई दिक्कत नहीं आती है और जो इस तरह के एंप्लिफायर होते हैं 12 वोल्ट से चलने वाले इस तरह से देखने चलने में अब होते हैं रिप्लाइए करने का लेकिन दोर समय नहीं होते हैं इतने बंडे हैं ओनलाइन क्लास भी लेनी होती है प्लस अपनी मैं धुकान तो देखे दोस्तो जो भाई इस amplifier को repair करने problem करें आज के बाद वो कोई problem नहीं करेंगे इसका मैं ऐसा समझा दूँगा आपको दिक्कत आएगी ही नहीं चलिए दोस्तों बताता हूँ सबसे पहले amplifier किस base पर काम करता है आपको ये पता होना चाहिए बेस मतलब ये कैसे कैसे काम करता है ये हमारा इसका circuit है complete यहाँ पर समझ लेजी ये circuit है मैं ज़रा camera को set करता हूँ और ये जो इसका circuit है ये combined circuit है combined circuit किसको बोलता है जिसके अंदर दो तिन चीजे एड होई होती है जैसे अब ये circuit है अब देखिए इसके अंदर यहाँ चार ट्रांजिस्टर लगे है एक side इसकी side है तो हमारा क्या हो गया दो channel हो गया दो तो channel हो गया यहाँ पर क्यूंकि यह side देगे अलग है बिल्कुल और यह side अपनी बिल्कुल ही अलग है ठीक है अब इसके अंदर दोस्तो हमारी यहाँ पर power supply दी हुई है यह इतना यहां से इतना एरिया लगा लो और यहां से लेकर यह इतना भी एरिया है यह power supply है यह जो ट्रांस्वाम में लगाता है ट्रोडल इसमें क्या होता है जीरो 606 से 45-45 करने के लिए यह जो ट्रांस्वेट लगाए गोए तो यह यहाँ पर इनको IC को IC टिगर करा करके ने चलाती है अब मैं आपको बता देता हूं देखिए यहाँ पर इतने एरिया में हमारी supply है इतने एरिया में हमारे channel है अब मैं आपको fault का कर आता है तो आपको कैसे क्लियर करना है ठीक है वह एक बता देना चाहता हूं कुछ combine board ऐसे भी आ रहे हैं जिनके अंदर base table included आ रहे है इसके अंदर ही set है लेकिन इसके अंदर देखिए base table section जो है वह बिल्कुल अलग से लगाया गया है यह हमारा अलग है system amplifier channel और हमारा supply channel य में उसमें भी आसान है क्योंकि देखिए जैसे मैं अगर इसे उल्टा करता हूं न तो देखिए बहुत simple तरीका है यहां से इधर से इन लाइन से सुरू से लेकर इधर हमारा कोई matter ही नहीं है यह देखिए यहां से बिल्कुल आलग है यह supply बस इसमें चिपका दी गई है इ ऊब की जो नए मकैनिक गलती करते हैं क्या यहां से इसकी output हो गई यहां से सिडू का कापिस्टrs है जिरो बार इंबल बार है यहां बतारं मैं तो यहां पर होता क्या है यहां पर fuse दिये गई होते हैं यहां से जब output जाएगी ने voltage यहां तो यहां fuse दिये गई होते हैं यहां यहां से अपने इस तरह के print जोड़ेगा है तो यह जो print आइने हमें हटाना पड़ता है तो होता क्या है इंगे की supply जो होने प्लस और माइनस की supply वो कट जाती है ग्राउंड डिरेक्ट रहता है यह देखिए इसका माइनस और इसका प्लस एक जंग जाकर करके ग्राउंड पर चलागा है यहां पर माइनस supply और यहां से प्लस supply तो यह हमारे डिसकनेक्ट करने होते हैं उससे कंफर्म क्या होता है कि फिर हमारी supply बिलुकुल free हो जाती है supply फ्री होने के बाद ही तो मैं पता लएगा कि supply fault है अगर आगे sorting होगी ना supply में वोल्टेज जब भी ड्रोप होंगे तो हम यहां से क्या करते हैं यह कट कर देते हैं मैं करते हैं हमारी आगे supply जानी बंद हो जाती है तो हमारी supply चेक कर लेते हैं तो जब डैड आती है तो हम देख लेते हैं फ्यूज उड़ा वह तो नहीं है उसके बाद में हमने यहां से प्रिंट अटा लिए यह हमने अटा लिए अब हमारी जब भी बंद है supply हमने देख लिए इन पर परशंट चल जाता है फिर भी अगर किसी बज़े से एक परशंट आपको चेंज करने हो आपको सारे चेंज करने हैं तो आपकी supply क्लियर हो जाएगी तब आपको जोडने के बाद अगर आपके करने ड्रोप हो रहा है तो आपको देखना है कि दोस्तों इन में ट्राइंस्ट परशंट में हमिंग आ रही है तो यह जो बीडी एक प्रोब्लम आई तो डैड के लिए supply चेक करने होती है लेप्ट में प्रोब्लम आ रही है वो इसमें तो हमारे लेफ्ट चैनल पर काम करना होता है यहां पर यह दो दो चोटे वाले एक एन पन पी बहला बीडी एक सो नन पर दोनों टैंस्टर बड़े वाले चैक फिर चोटे वाले चैक पस यह दोनों चैलने हैं किलिए होगे यहां पर supply किलिए होगई अब सबोज किजिए हमारी ओडियो यहां तक तो पी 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 इस तरह से बोनने पर आ रही है लेकिन यहां से नहीं आरी तो इसको चला है इसकी पूरी रिपेरिंग हमने चैनल पर लेडी वीडियो डाल लग किया कुछ भी प्रोल्म हों तो हमें कमेंटों जुरू बढ़ा देना वीडियो अच्छे तो लाइक कर देना अपने शेयर कर देना आज के लिए अतनी मिलते नेक्ष्टरों में जैहिन वन देमातम दोस् तो आपका दिन सोबाप अच्छे हैं कुछ रहें